इछले कई दिनों से मेडिया में आके हमारे साथी रहे स्री खुर्शी नर्वर्ण खान जी वो लगातार आके मेडिया में अनाप तना बत्वार्ते कर रहे हैं और उस ब्यक्ति के लिए कह रहे हैं जिस ब्यक्ति को वो प्रत्निदी थे जिस ब्यक्ति को वो अपना भाई कहते यह सब्त है कि नदीम जाविज जी नदीम जाविज जी के प्रतिदी के रूप में खुर्शी द्रवर खान जी ने 2012 से 2017 तर काम दे लेकिन 2012-2017 के बीच में बहुत सारी चीजें आई जिसकी वज़े से उनको प्रतिदी पत से हटा दिया गया बहुत सिकायते थी, जंता की सिकायते थी, पैसे लेंदेन की सिकायते थी, इस वज़े से उनको उटाये गया, 17 के बाद से खुर्शी धनवर खान जी ने अपने अंदर जो उनका गुश्सा था, वो सोसल मीडिया के रूप में निकलना सुन किया, वो नदीम जावेज जी के ब लगाना शुरू कर दिए, लगातार नदीम जावेज जी के खिलाफ और इन्होंने खबरे लगाना सुन की और नदीम जावेज ही नहीं, यह उस ब्यप्ति के खिलाफ निगेटिव लिखते थे और उससे पैसा धनुगाही करते थे, पैसे का कुई इनके पास सोर्ष है नही नहीं, यह पत्रकारिता कर रहे थे, पत्रकारिता से इनको निकल गए, उसके बाद जाके मुंबही में उन्होंने गोटल खोला, और यह लगातार अपने काम में सक्री रहे, फेस्बुक पे लिखना, अलगल बाते करना, यह सुरू था इनका हूँ, मैं 2017 के बाद से मधीम ज जिसकी वज़र से कि इनका खर्चा चले कभी बाप की बीमारी, कभी बेटे की पढ़ाई, कभी मा बीमार है, कभी कुछ जरूरते हैं, अभी जल्द में ही इनोंने काम सुरू करने के लिए, नदीम जावेजी से पैसे लिए, दोलाव रुपाई, चेक के मातने से, वो बैंक पे सामय आके इस तरह की बात करें, बेसिकली नदीम जावेजी को ब्लैक मेल करके पैसे वसूलेने का काम स्री खुर्ची जनवरा खांजी कर रहा है, वो नदीम जावेज जिसके फादर पाँच-पाँच मुखमंत्रियों के साथ महाराष्टर सरकार में काम किये हैं, तीन देश में उन्होंने काम किया, जो यूग कॉंगरेस के राष्टी महामंत्री रहे और लगातार वो देश में नौजवानों की आवाज को बुलंद करते रहें, उसके बाद माइनार्टी के चेर्मैन रहें, जो अकलेतों की आवाज को मजबूती के साथ देश में उठाते र अलग अलग राज्जियों में वो लगातार काम कर रहे हैं, हां राहुल गाधी जी के करीबी हैं, विश्वस्नी हैं, जौनपूर से विधायक थे, जौनपूर की विकास में अग्लेडि भूमिका निभाया, चाहे वो बिज़िली के लिए काम हो, चाहे वो सड़क के लिए क खुर्षी दर्वर खान जी जिस तरह से ब्लेक मेल करके पैसा वसुलना चाहते हैं और उनके पीछे बहुँड़ी ताक्ते हैं उनके पीछे लोग हैं जो अभी कुछ दिनों से नदीम जावितिकी जब से सक्रीता बढ़ी है कुछ लोगी पेट में दर्द भी सुरूँगा है और खुर्षी दर्वर खान की पीछे कुछ लोग हैं मुकदमा दर्जुगा है हमें नैले पे हमें संबिधान पे हमें कानून पे विश्वास है जाच होगी दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा नदीम जावित जी का नाम जो हर्याना में प्रचार कर रहे हैं औ और जिस दिन का ये प्रचार, जिस दिन का इनकी घतना है, इनकी उपर मारपीट की, उसकी नदीम जावेजी दिल्ली में थे, जिम में थे, उसकी CCTV फुटेज हमारे पास है, तो ये कानूनी जाच है, कानून अपना काम करेगा, हमें पूरी तरह से संविधान पे और कानून प परवाई भी करने का सोच रहे हैं, तो कि अब पानी सर के उपर हो चुका है, इस तरह की बाते एक ऐसे ब्रक्ति के लिए हो रही है, जो ठीक नहीं है, इसलिए आज आज आप सब को हन्ने आप है, आज तीर एक अपलिक्सिन धंकी का अपलिक्सिन दिया गया, और आरोप रहा है, इसलिए इस तरह की बाते हो रही है, और जाच होगी तो सब्वर्क दूर्पाने का पानी का पानी का पानी का अपनान के दावा भी किया जाएगा? एक फुर्षीत की अगर मान लिया जाएक सारी बाते गलत है, तो इस पर तो मानहान बनता है, बिलकुल बनता है सबसे पहले कि जो हमने बैंक से ट्रांजक्शन किया है, पैसा, हम उसका निकाल लेते हैं बैंक से, उसको लेके इतने बड़े गति के ऊपर इस तरह की जूटी अपवाएं, इस तरह के जोटी खबरे फैला के, मेडिया के माद्धम से, आप सब के माद्धम से, ये इतने मानहानी कर रहे हैं, उनकी राजनिती पे असार तो फिलाल नहीं होने वाला है, तो कि खुर्षी नर्वा खान जी के बारे में लोग जानते हैं कि उस तरह के बैक् इैधा काम हो करके और लोगों को गुपधा करके पैसे वरसुले का कां करते हैं, ये नदीम जैवेज की लिए ही नहीं, ये अलग अलग लोगों के लिए इस तरह की खबरे लिए ने उसको डिलीटर देते हैं जग सेनोदीम जावेट जी को पर मुकदमा और खुरशित जी को कहना मेरा जीना 2-100 और हो गया है, रेस्टूनेट में जाते हैं, वहां लोग आजाते हैं, द्धमकाते हैं, बाइट जीचान निकलते हैं, वहां लोग धंकाते हैं तो इसको किस तरीक अगर उसमें हम लोग गलत होंगे तो हमरों पर विडिक कारवाई होगे, हम सुटार करते हैं